हरे कृष्णा हरे कृष्णा। आप सभी का भगवद गीता क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि जन्माष्टमी आ रही है, बहुत ही शुभ शुभ वेला है, भगवान पधारने वाले हैं, तो हम सबको तैयारी करनी चाहिए, है ना। और iskcon नोएडा में तो स्पेशल जन्माष्टमी होती है। इस बार कम से कम सात लाख लोग, सेवन लाख का एक्सपेक्टेशन है, है ना। और नोएडा, केवल नोएडा ही नहीं बल्कि ग्रेटर नोएडा एक्सटेंशन एक साथ जन्माष्टमी हम सब मिलके मना रहे हैं। तो इस बार काफी बड़े स्केल पर जन्माष्टमी हो रही है और हम सबको चाहिए कि हम srila prabhupada के मूवमेंट में रहते हैं तो एक साल में एक बार हमें मौका मिलता है कि हम लोगों की सेवा कर सकें, है ना। जनरली हम उस दिन हमेशा लोगों से सेवा लेते हैं, है ना, लेकिन इस दिन हम जन्माष्टमी वाले दिन हम लोगों की सेवा करते हैं। तो हम लोगों की जो सेवा लगी आरती स्टॉल में, तो जो लोग भी हैं वो अच्छे से अपना सब कुछ देख लें, कर लें, टाइमली आए, एक दिन सर्विस करें, है ना, एक दिन आए। जितने भी लोग हैं आप लोग जरूर सर्व कीजिए, इससे भगवान और गुरु जो है सदैव प्रसन्न होते हैं। तो हम लोग भगवद गीता का सेवेंथ चैप्टर पढ़ रहे हैं। सेवेंथ चैप्टर में हमें लास्ट के दो श्लोक रह गए, ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन एंड थर्टी। तो आज हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हम प्रार्थना कर लेते हैं। नमः ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांता स्वामी इति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। प्रेम से कहो जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। srila prabhupada की जय। आप सभी गौर भक्त वृंद की जय। निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। तो आइए श्लोका नंबर ट्वेंटी नाइन। जरा मरण मोक्षाय माम आश्रित यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदु कृतस्मः आध्यात्म कर्म च अखिलम। जो जरा तथा मृत्यु से मुक्ति पाने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं, वे बुद्धिमान व्यक्ति मेरी भक्ति की शरण ग्रहण करते हैं। वे वास्तव में ब्रह्म हैं, क्योंकि वे दिव्य कर्मों के विषय में पूरी तरह से जानते हैं। तो अभी यहाँ पे भगवान ने खुले आम कह दिया, घोषणा कर दी। क्या घोषणा कर दी? कि भगवान की भक्ति वो लोग करे जो जन्म मृत्यु के चक्र से अपने आप को छुड़ाना चाहते हैं। तो भाई कौन कौन जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्त होना चाहता है?
वह हाथ खड़ा कर दीजिए, भगवान देख रहे हैं। अच्छा, सभी आप सभी जो है वो मुक्त होना चाहते हैं, thank you so much. तो भगवान यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर आप कृष्ण की भक्ति में लग जाते हैं तो जन्म मृत्यु का चक्र खत्म हो जाता है, हम अपने अपने जो शाश्वत घर है वहां पे चले जाते हैं, ठीक है ना। तो भगवान कहते हैं कि जो बुद्धिमान लोग होते हैं, ये लोग, ऐसे लोगों को भगवान ने क्या कहा, बुद्धिमान, है ना। जरा जरा मरण मोक्षाय माम आश्रति यतन्ति ते, है ना, कि जन्म मृत्यु के चक्र से छूटने वाला व्यक्ति, छूटना चाहे प्रयत्नशील व्यक्ति जो है, माम आश्रिता, है ना, भगवान के आश्रय को ग्रहण करता है, भगवान कृष्ण के। यहाँ पे माम कौन है? मेरे आश्रय। भगवान अगर कह रहे मेरे आश्रय, तो किसके आश्रय की बात हो रही?
भगवान कृष्ण।
भगवान कृष्ण के, क्योंकि कृष्ण कह रहे माम आश्रय, मेरे आश्रय, है ना। तो जरा तो आइए पढ़ते हैं और फिर इस पर चर्चा करते हैं। यस मोनिका माता जी, पढ़िए, रीडिंग कीजिए।
ये कौन सा श्लोक है ये?
Twenty nine, seven point twenty nine, सातवें अध्याय का ट्वेंटी नाइन श्लोक। अनम्यूट कीजिए।
श्रील prabhupada जी की जय हो। prabhupada जी कहते हैं, जन्म मृत्यु जरा तथा रोग इस भौतिक शरीर को सताते हैं, आध्यात्मिक शरीर को नहीं। आध्यात्मिक शरीर के लिए न जन्म है, न मृत्यु, न जरा, न रोग। अतः जिसे आध्यात्मिक शरीर प्राप्त हो जाता है वह भगवान का पार्षद बन जाता है और नित्य भक्ति करता है, वही मुक्त है। अहम ब्रह्मास्मि, मैं आत्मा हूँ, कहा गया है कि मनुष्य को चाहिए कि वह ये समझे कि मैं ब्रह्म या आत्मा हूँ। जीवन का यह ब्रह्मबोध ही भक्ति है। जैसा कि श्लोक में कहा गया है, शुद्ध भक्त ब्रह्म पद पर आसीन होते हैं और वे भगवान की दिव्य सेवा में रत रहने वाले चार प्रकार के अशुद्ध भक्त हैं जो अपने अपने लक्ष्यों को प्राप्त करते हैं और भगवत कृपा से जब ये पूर्णतः कृष्ण भावना भावित हो जाते हैं तो परमेश्वर की संगति का लाभ उठाते हैं। किंतु देवताओं के उपासक कभी भी भगवत धाम नहीं पहुंच पाते। यहाँ तक कि अल्पज्ञ ब्रह्मभूत व्यक्ति भी कृष्ण के परम धाम गोलोक वृंदावन को प्राप्त नहीं कर पाते। केवल ऐसे व्यक्ति जो कृष्ण भावामृत में कर्म करते हैं माम आश्रित है, वे ही ब्रह्म कहलाने के अधिकारी होते हैं, क्योंकि वे सचमुच ही कृष्ण धाम पहुंचने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं। ऐसे व्यक्तियों को कृष्ण के विषय में कोई भ्रांति नहीं रहती और वे सचमुच ब्रह्म हैं। जो लोग भगवान के अर्चा स्वरूप की पूजा करने में लगे रहते हैं या भवबंधन से मुक्ति पाने के लिए निरंतर भगवान का ध्यान करते हैं, वे भी ब्रह्म अधिभूत आदि के तात्पर्य को समझते हैं, जैसा कि भगवान ने अगले अध्याय में बताया है।
हरे कृष्णा, thank you माता जी, बहुत सुंदर पढ़ा आपने।
हरे
तो आज अभी भगवान ने यहाँ पे कंक्लूड कर दिया है ना। क्या कंक्लूड कर रहे हैं? पहले जैसे आपने देखा था कि भगवान कह रहे हैं कि जो भी पाप कर्मों से मुक्त नहीं है, अनग अनग जो अनग जो होते हैं वो ही भगवान की प्राप्ति कर सकते हैं, लेकिन पापी व्यक्ति भगवान को प्राप्त नहीं कर सकता। बोल दिया था ना भगवान ने कि जब तक कोई पाप से मुक्त नहीं होता तब तक वो जो है वो भगवान की भक्ति प्राप्त नहीं कर सकता। और यहाँ पे तो भगवान बोल रहे हैं कि जो कृष्ण भावना मृत को एक्सेप्ट कर लेता है वो कौन सी पोजीशन पे रहता है? ब्रह्म पोजीशन पे रहता है, है ना। तो अभी आप सब कौन सी पोजीशन पे हैं? ब्रह्म पोजीशन पे है, क्योंकि आप सब दीक्षा ले लिए हैं और srila prabhupada के मूवमेंट में सर्विस कर रहे हैं। ज्यादातर लोग ने दीक्षा ली है या एक ऐसे गुरु की शरणागत हैं जो कि परंपरा में आते हैं, प्रामाणिक हैं। तो प्रामाणिक गुरु की शरण जब ग्रहण करते हैं तो उसकी स्थिति कैसी हो जाती है? ब्रह्म स्वरूप हो जाती है। ब्रह्म का क्या अर्थ है, कौन बताएगा? ब्रह्म का यहाँ पे क्या मतलब है?
आत्मा
आदि, ओके,
नहीं, आत्मा आत्मा।
आत्मा। अच्छा, ब्रह्म का मतलब आत्मा, ठीक है। और बताइए। तो देखिए हम आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करते हैं। जब जीव जो है इस जगत में आता है तो उसको भोगने की इच्छा रहती है, है ना। उसको भोगने की इच्छा रहती है, वो खुद मालिक बनना चाहता है, उसको अपना भगवान के साथ जो संबंध है वो भूल जाता है। तो जब वो भोगने के लिए संसार में आता है तो ये संसार जड़ पदार्थों का बना हुआ, अशाश्वत और दुखालय, और वो चेतन तत्व का बना हुआ है, समझ गए? आत्मा के रूप में वो चेतन तत्व का है, लेकिन क्योंकि वो इन जगत को भोगना चाहता है तो एक्चुअली में जो srila prabhupada लिखते हैं भगवद गीता में कि हृदय की दुर्बलता दो तरह से कार्य करती है कि एक तो व्यक्ति क्या करता है, इस जगत में प्रभुत्व या स्वामित्व जताने की कोशिश करता है हृदय दुर्बलता के कारण, क्योंकि अपने आप को शरीर मानता है, है ना। तो क्या सोचता है, सब कुछ मेरा है, है ना, सब कुछ कंट्रोल करने की कोशिश करता है। और जब वो उसको कंट्रोल करने जाता है तो उन चीजों में आसक्त हो जाता है, हो जाता है ना। जैसे मान लीजिए हम इस शरीर को सोचते हैं, हम ये शरीर, तब इस शरीर को हम कंट्रोल करना चाहेंगे, इसके स्वामी बनना चाहेंगे, तब क्या हो जाएंगे, शरीर से आसक्त हो जाएंगे ना।
फिर शरीर से संबंधित जो लोग हैं, पति पत्नी बच्चे घर मकान, उनसे भी आसक्त हो जाएंगे। तो ये हृदय दुर्बलता की दो लक्षण होते हैं। तो वो ये सोचता है कि हम जो है प्रभुत्व जता रहे हैं, जबकि एक्चुअली में प्रकृति के ऊपर वो प्रकृति उस पर प्रभुत्व जता रही होती। समझ में आ रहा है? और भगवान के साथ जो उसका शाश्वत रिलेशन है वो व्यक्ति भूल जाता है, तो अपना जो ब्रह्म स्वरूप है वो भूल जाता है। लेकिन जब भगवत भक्ति करता है तो जीव को आत्मा के जो आत्मा की जो रियलाइजेशन है, जो जागृति है, वो वापस प्रकट होती है। और ये जो भौतिक शरीर जो है इससे उसका जो वैराग्य हो जाता है, वो समझ पाता है कि वो भौतिक शरीर नहीं है, वो आध्यात्मिक है। तो भागवतम में सेवन कैंटो में सेवन ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव से थर्टी वन श्लोक, जब जब उसमें वर्णाश्रम धर्म का जो वर्णन हो रहा है प्रहलाद महाराज की शिक्षाओं के बाद, तो उसमें वर्णाश्रम सिस्टम में लास्ट में बताते हैं कि जो शरीर है कैसे विभिन्न पंच तत्वों का बना हुआ, शरीर में क्या क्या चीजें पंच तत्वों की बनी हुई। तो जैसे आप जानते हैं पंच तत्व में क्या होते हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये पांच मेन तत्व होते हैं। तो इन पांचों तत्वों से मिलकर ये शरीर बनता है, ठीक है ना। तो जो आकाश है वो शरीर के जितने भी छिद्र हैं वो क्या है, आकाश तत्व होते हैं। जैसे आंख, नाक, नाक के दो छिद्र, मुंह, कान, मलमूत्र और जनेन्द्रिय, ये क्या है, आकाश तत्व है ना। फिर जो वायु तत्व है वो होती है प्राण वायु हमारी, जो हम सांस लेते हैं तो दस प्रकार की वायु होती है, वो प्राण वायु जो होती है वो वायु का सिग्निफिकेंस होता है। हमारे शरीर में देखिएगा गर्माहट रहती है, है ना, एक ताप रहता है, है ना, जिसको हम कितने डिग्री सेल्सियस बोलते हैं, ninety ninety eight degree Celsius, thank you so much, है ना।
Ninety eight.
नाइनटी एट डिग्री जो ताप बना रहता है जिसको नॉर्मल कहते हैं, ये ताप अग्नि का द्योतक होता है। शरीर में जो ताप होता है अग्नि। और जल क्या होते हैं, जल तत्व कहाँ कहाँ पाया जाता है, रक्त में, रक्त के रूप में जो पूरे बॉडी में शरीर में जा रहा है ये पानी, और कफ और वीर्य, ये जो चीजें हैं ये पानी तत्व होते हैं शरीर में, ठीक है ना। और पृथ्वी तत्व जो होते हैं वो होते हैं त्वचा, स्किन, है ना, जो अस्थि होते हैं यानी हड्डियों का जो ढांचा होता है, और पेशी यानी उसके ऊपर जो मसल्स होते हैं, ये सब क्या होते हैं, ये पृथ्वी तत्व होता है।
तो जब जीव जो है भगवान को प्राप्त करता है तो उसको ये कहा जाता है कि अपने इन तत्वों को आपस में विलय कर ले, यानी वैराग्य हो जाए, यानी शरीर के एग्जिस्टेंस से वो ऊपर निकलकर आत्मा के एग्जिस्टेंस पर धीरे धीरे आने लगे। किसके द्वारा? भगवान की तपस्या, नाम जप के द्वारा। ठीक है ना। जैसे आपने कभी कोई फिल्म देखी जेम्स बॉन्ड की, उसमें से ऐसे, ऐसे पिस्टल करता है तो एक के बाद एक के बाद एक एक खुल जाता है, पूरे गैजेट खुल जाता है, एक बड़ी सी कार बन जाती है और उसमें बैठता है और चला जाता है। एक बैग की तरह रहता है, ऐसे खोलता है, किटिक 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 खटा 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 करके एक बड़ा सा कार बन जाता है और उसमें बैठता है और चला जाता है, है ना। फिर उसके बाद जब उसको बंद करो तो एक बटन दबाता है, वापस सब चीज रिवॉल्व होता है और एक बैग के शेप में आता है, बैग लेके चला जाता है। ऐसा मूवी में दिखाता है, देखा है आप लोगों ने कभी ऐसा देखा है ना? कोई भी चीज गैजेट्स ओपन होते हैं फिर शटर शफल अप हो जाते हैं। उसी तरह ये जब इस जीवन का निर्माण होता है तो आकाश तत्व से शुरू होता है। पहले आकाश बनती है, फिर वायु होता है, फिर अग्नि होती है, फिर जल होता है, फिर पृथ्वी बनती है, ऐसे निर्माण होता है। और जब कोलैप्स होता है, जब बंद होता है, तो कैसे होता है? उल्टा दिशा से होता है। पृथ्वी, फिर जल, फिर अग्नि, फिर वायु, फिर आकाश। फिर ये सब मिलके मिथ्या अहंकार में जाते हैं और मिथ्या अहंकार जो है महत्तत्व में विलीन होता है, और महत्तत्व जो होता है फिर वो जो होता है परमात्मा में विलीन हो जाता है, एकदम गायब। <laughs> समझ रहे हैं? इतना जब गेम खेल रहे हैं, इतना सारे पैसा। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो हमने आप लोगों को डिस्कस किया है ना, कि इस तरह से जो है
अग्नि।
ताप होता है ना, शरीर के अंदर जो ताप होता है हमारा, वो अग्नि तत्व में आता है, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि शॉर्ट में हम ये बात कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जो जीव है जब इन सब चीजों से अपने आप को विलग करता है तो लास्ट में शुद्ध आध्यात्मिक तत्व केवल रह जाता है, क्योंकि अभी भौतिक तत्वों को उसने छोड़ दिया है।
ये सब भौतिक तत्व है ना, ये शरीर जो है भौतिक तत्व है और आत्मा अलग है। आत्मा का अपना स्वरूप है, उसका शरीर है, अपनी इंद्रियां हैं, उनकी दिव्य इंद्रियां हैं। तो आत्मा को इन सब चीजों की जरूरत नहीं है, इस भौतिक शरीर की जरूरत नहीं है, न ही भौतिक इंद्रियों की जरूरत है। लेकिन हम लोग ने इसको ढो रहे हैं। तो जब हम इन चीजों से अपने भौतिक जगत से अपने आप को भौतिक पदार्थों से अपने को विलग करते हैं, तो जो शेष रह जाता है वो आध्यात्मिक शुद्ध तत्व रह जाता है। इसी को ब्रह्म कहते हैं, जो यहाँ पे बताया गया। तो इसमें यही बताया जा रहा है कि जब हम भक्ति करते हैं तो हम दिव्य अवस्था को प्राप्त होना चाहिए, यानी भौतिक वैराग्य होने लगता है जीव को, है ना। भौतिक पदार्थों से धीरे धीरे आसक्ति खत्म होने लगती है। उसके घर, मकान, शरीर के चेंजेस, चीजों से इतना फर्क नहीं पड़ता। उसको ये पता होता है वो आत्म तत्व है और भक्ति में निहित है, और ये जो चेंजेस हो रहे हैं ये चेंजेस होंगे ही शरीर में। इसीलिए एक बोला है कि जो जन्म और मृत्यु है ये शरीर में नहीं है, शरीर में होता है, आत्मा में नहीं होता है ना। आत्मा के ना जन्म होता है ना मृत्यु होती है, लेकिन शरीर में ये चेंजेस होते हैं। लेकिन आसक्ति के कारण, आत्मा की अज्ञानता के कारण, भगवान के साथ अपने संबंध को भूल जाने के कारण हम शरीर से अपनी पहचान करने लगते हैं। तो इसमें जब चेंजेस आते हैं तो हम शोक और मोह को प्राप्त होते हैं। समझ में आ गया? अभी समझ में आ रही है बात? लेकिन भक्ति करने पर हमें अपने आत्म स्वरूप की प्राप्ति होती है और हमें ये पता चलता है कि हम भगवान के अंश हैं। अब शरीर में जो परिवर्तन होते हैं इसके इससे हम इतने प्रभावित नहीं। तो भगवान ने यही कहा कि जो शरीर का जो दुख है, जन्म मृत्यु, जो इतना दुख कर दुख देता है जीव को, अगर इससे कोई मुक्त होना चाहता है तो केवल मेरी भक्ति या मेरी शरणागत में आने के बाद ही कोई जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्त हो सकता है। यानी कहीं पर भी भक्ति करने से, देवी देवताओं की भक्ति करने से, कहीं मनुष्यों की भक्ति करने से कोई भी इन जन्म मृत्यु के चक्र से नहीं निकल सकता। जन्म मृत्यु के चक्र से केवल भगवान ही रक्षा कर सकते हैं। तो जब व्यक्ति भक्ति करता है प्रमाणिक आचार्यों की संगति में, तो वो ब्रह्म अवस्था को प्राप्त कर लेता है। और ब्रह्म अवस्था का व्यक्ति जो होता है ये केवल भगवत धाम ही जाता है, क्योंकि ये शुद्ध भक्ति करता है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? अब समझ में आ गई बात? तो यहाँ पे इसीलिए prabhupada कह रहे हैं कि जो लोग भगवान के अर्चा विग्रह की पूजा करते हैं और भगवान में निरंतर ध्यान रखते हैं, तो वो भगवान की जो सेवा जो है वो करते हैं भक्ति के द्वारा, और जन्म मृत्यु के चक्र से वापस निकल जाते हैं। लेकिन कई लोग की रियलाइजेशन नहीं होती, कई लोगों की रियलाइजेशन होती है कि भगवान ब्रह्म है यानी लाइट है। कई लोग सोचते हैं कि भगवान पर केवल परमात्मा ही है। तो ये लोग जो है, ये निर्विशेष ब्रह्म या मायावादी विचार वाले जो लोग होते हैं, ये ब्रह्म अवस्था में नहीं होते। हालांकि उनको लगता है कि वो भगवत भक्ति कर रहे हैं, लेकिन वो भक्ति करके भी मायावादी विचार के होने के कारण ब्रह्म अवस्था में नहीं होते। लेकिन जो भक्त होते हैं वो भगवान के अनुसार चलते हैं, इसलिए वो ब्रह्म की अवस्था में रहते हैं। और यहाँ पे बोला गया कि वो अंत में इस शरीर में भी वो सुखपूर्वक रहते हैं और शरीर त्यागने पर भी उनको कृष्ण धाम यानी गोलोक धाम की प्राप्ति निश्चित होती है। तो अगर हमें जाना है भगवत धाम, <laughs> यदि हमें अपने जन्म मृत्यु से मुक्त होना है तो हमें भगवान की भक्ति करनी पड़ेगी। आइए तीसवां श्लोक पढ़ते हैं, ये अंतिम श्लोक है। यहाँ भगवान कहते हैं, स अधिभूत अधिदैवम माम स अधियज्ञम च ये विदु प्राणाय का प्रणय काले अपि च माम ते विधु युक्त चेतसा, ते युक्त विधु चेतसा। जो मुझे परमेश्वर को मेरी पूर्ण चेतना में रहकर मुझे जगत का, देवताओं का तथा समस्त यज्ञ विधियों का नियामक जानते हैं, वो ही अपनी मृत्यु के समय भी मुझ भगवान को जान और समझ सकते हैं। समझ में आ गया? स अधिभूत यानी भौतिक जगत को चलाने वाले जो सिद्धांत हैं, यानी कृष्ण भावनामृत में कर्म करने वाले मनुष्य कभी भी भगवान को पूर्णता समझने के पथ से विचलित नहीं होते। कृष्ण भावनामृत के दिव्य सानिध्य से मनुष्य समझ सकता है भगवान किस तरह इस भौतिक जगत तथा देवताओं के नियामक है, है ना। जब हम भक्ति करते हैं तो सबसे पहला तथ्य यही सीखते हैं कि कृष्णस्तु भगवान स्वयं, भगवान कृष्ण ही सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड है, सभी के नियम, जितने भी ईश्वर हैं, जितने भी लोग हैं, सभी के। धीरे धीरे ऐसी दिव्य संगति से मनुष्य का भगवान में विश्वास बढ़ता जाता है। अतः मृत्यु के समय ऐसी कृष्ण भावना भावित व्यक्ति कृष्ण को कभी भुला नहीं पाता और सहज ही भगवत गोलोक धाम को प्राप्त होता है। आपने देखा था कि सातवें अध्याय में भगवान बताते हैं, यम यम यापि स्मरन भावम त्यजन्ते कलेवरम तम तमेवेति कौन्तेय सदा तद्भाव भाविता। भगवान आगे बताते हैं क्या कि जो जिस जिस भाव में रहकर शरीर त्याग करता है वो उसके अनुसार शरीर प्राप्त करता है।
है ना। हम आसक्ति के कारण अगर अपने घर परिवार मकान धन के बारे में सोच रहे हैं तो हम छिपकली, कॉकरोच, चूहा, बंदर, कुत्ता ये बनने वाले हैं। <laughs> सीधी सी बात है, है ना। तो हमें तैयार रहना चाहिए <laughs> कि ये आसक्तियां हमें कहाँ ले जाएंगी। लेकिन अगर हम भगवान की भक्ति कर रहे हैं तो हमें भगवान की याद आएगी, है ना। भगवान के दामोदर लीला की याद आएगी, पुरुषोत्तम मास की याद आएगी, जगन्नाथ यात्रा की याद आएगी, जो हम धाम यात्रा की है वहां की याद आएगी, है ना। अभी हम लोग कौन से धाम गए थे? वृंदावन धाम। हमने कौन सा वन दर्शन किया था? मधुबन। हम लोग मधुबन गए थे ना, तो वहां पे हमने दर्शन किया था। कितने सुंदर सुंदर जगह हमने दर्शन किया था। हमने सुदर्शन कुंड देखा था, है ना। लवणासुर की गुफा गुफा देखी थी, है ना। याद है आप लोगों को? सबको याद है ना जो लोग गए थे? तो कितना सुंदर था लवणासुर की गुफा, कितनी अच्छी थी, है ना। फिर इसके बाद हमने ध्रुव टीला देखा था, जहाँ ध्रुव महाराज ने तपस्या की थी और छह महीने के बाद भगवान को प्राप्त किया था। कितने सुंदर भगवान का स्वरूप था वहां पे ऊपर चढ़ के, है ना, विष्णु भगवान का बीच में। तो भगवान कह रहे कि कृष्ण भावना का सुधारण ऐसे व्यक्ति के सानिध्य में होता है जो कृष्ण भावना भावित होते हैं। ऐसे सानिध्य आध्यात्म होता है और इसे सचमुच प्रत्यक्ष भगवान का संसर्ग में होते हैं। भगवत कृपा से वो कृष्ण भगवान को समझ पाते हैं। तो जब हम शुद्ध भक्तों का संग करते हैं तो क्या होता है, हम भगवान को समझ पाते हैं, भगवान की भक्ति करते हैं और ऐसा विश्वास हो जाता है हम शरीर नहीं आत्मा है। तो क्या होता है, धीरे धीरे भौतिक जगत से वैराग्य हो जाता है और भगवान के प्रति आसक्ति बढ़ती चली जाती है। साथ ही वो जीव के वास्तविक स्वरूप को समझ सकता है। वो समझ जाता है कि किस प्रकार वो कृष्ण को भूल कर भौतिक कार्य में उलझ गया है। सत्संगत में रहने से कृष्ण भावना के क्रमिक क्रमिक विकास से जीव ये समझ जाता है किस प्रकार कृष्ण को भुलाने से वो प्रकृति के नियमों द्वारा बद्ध है। वो ये भी समझ जाता है कि मनुष्य जीवन कृष्ण भावनामृत को पुनः प्राप्त करने के लिए मिला है और उसका सदुपयोग करके भगवान की भक्ति करने लगता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि इस श्लोक में ये बात बताई गई कि भगवान कहते हैं कि जब कोई व्यक्ति ब्रह्म अवस्था में हो जाता है, मेरी भक्ति करने लगता है, ये समझ जाता है कि अगर उनको इस दुखों से छूटना है तो भगवान की शरण ग्रहण करनी पड़ेगी। और भगवान ही क्या है, समस्त जगत के नियामक हैं, सभी यज्ञ विधियों के नियामक हैं और सभी देवताओं के भी नियामक हैं, है ना। ये बात जब वो समझ जाता है तब वो निश्चित रूप से मृत्यु के समय भगवान का स्मरण करता है और भगवत धाम को जाता है। केवल भगवान कृष्ण का नाम नहीं लेना है, कृष्ण का मतलब भी समझना है। कृष्ण का मतलब ये है कि कृष्णा जो है वो सभी के मालिक और नियामक है। जितने भी यज्ञ होते हैं उन यज्ञ के विधियों के नियामक हैं, लीडर हैं। इसीलिए जो चैंटिंग है, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ये अश्वमेघ यज्ञ से भी ज्यादा सुपीरियर बताया गया कलयुग में। कि आप अगर कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आप अगर ये जो हरे कृष्ण महामंत्र की चैंटिंग करते हैं जो, तो समझ ये जितने भी यज्ञ है दुनिया में जिनका फल मिलता था वो आपको इस चैंटिंग के थ्रू मिल जाएगा। लेकिन चैंटिंग करते समय कृष्ण को आपको ये जानना होगा कि कृष्ण है भगवान और बाकी सब उनके अंडर में प्रतिनिधि हैं, काम करने वाले सेवक हैं। ठीक है, तो भगवान ने देखिए लास्ट के दो श्लोकों में अपनी नील गाड़ दी, <laughs> बता दिया कि भक्ति करो, भक्ति ही एक मार्ग रास्ता है और ये भगवत ज्ञान है। सेवन चैप्टर भगवान ने बोला था ना कि गुह्य ज्ञान है, तो यहाँ पे भगवान ने अपने जो वो भगवत ज्ञान है ये दिया। अब नेक्स्ट चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे, आठवें चैप्टर से भगवत प्राप्ति, कि अभी हमें ज्ञान हो गया है कि कैसे भगवान सबके नियामक है, कैसे भगवान सब चीजों के लिए सबसे ज्यादा वो है, है ना, ये हमने देख लिया।
गिर रही है, जल्दी खाओ।
अब हम उसको कैसे प्राप्त करें, भगवत प्राप्ति करें कैसे, क्या करना पड़ेगा, तो ये हम फिर हम एट्थ चैप्टर में धीरे धीरे देखेंगे। ठीक है, srila prabhupada की जय, आप सभी गौर भक्त वृंद की जय, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।